दोस्तों, आज हम सीखेंगे स्वादिष्ट और प्रोटीन से भरा हुआ Chicken breast kayese ghar par easily पाँच मिनट में बनाएँ। तो आइए शुरू करते हैं उसकी रेसिपी। माइनर से माइनर चीज़ आपको इस video में बताएंगे, तो बने रहिए हमारे साथ। सो गाइस, सबसे पहले आपको इसको एक बर्तन में ले लेना है और उसके बाद इसको अच्छे से धुल लेना है ताकि इसकी गंदी प्रॉपर्टीज़ सारी जल्द से जल्द निकल जाएं। सो गाइस, अब हमारा चिकन अच्छे से धुल चुका है और इसको हमको एक बर्तन में ले लेना है और इसको बर्तन में लेने के बाद इसको बॉईल कर लेना है ताकि इसमें जो गंदे बैक्टीरियाज़ हैं, गंदी प्रॉपर्टीज़ हैं, वो जल्द से जल्द निकल जाएं और हम लोग फिर इसको पकाएंगे। और आगे सो गाइस, अब हमारा चिकन हो चुका है अच्छे से बॉईल और अब हम इसे पकाएंगे। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इसको आप देसी घी में पकाएं क्योंकि देसी घी में गुड फैट होता है और जो हमारी बॉडी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। सो गाइज़, आपको इसमें यूज़ करना है Garam masala, Haldi थोड़ी और Dhaniya powder, मिर्ची और Namak अपने स्वाद अनुसार। और आपको इसको Chicken breast के ऊपर अच्छे से डाल लेना है। देखिए जिस तरह से मैं डाल रहा हूँ वैसे ही आपको डाल लेना है। और यहाँ पे मैंने थोड़ी सी Haldi डाली है। Then आपको यहाँ पे थोड़ी सी मिर्च डाल लेनी है अपने स्वाद अनुसार, जैसा आपको अच्छा लगता है वैसी मिर्ची डाल लीजिए। और मुझे थोड़ा मिर्ची ज़्यादा अच्छी लगती है तो थोड़ी मैंने ज़्यादा डाल ली। तो अब यहाँ पे आपको थोड़ा Namak डालना है और यहाँ पे मैंने डाला है Garam masala और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा Namak डाल लिया। यहाँ पे अच्छे से इस पे सारे आपको मसाले डाल लेने हैं ताकि आपका Chicken breast स्वादिष्ट और प्रोटीन से भरा हुआ मिले। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मिर्च डाल लिया है ताकि स्पाइसी रहे, खाने में अच्छा लगे। और हमारा तेल हो चुका है यहाँ पे गरम, तो हम यहाँ पे अपने पीसेस को डाल लेंगे। और गाइज़, ये बात ध्यान रखिएगा कि आपको वन साइडेड पाँच मिनट तक पकाना है। कितने? पाँच मिनट। आप फ़ोन में टाइमर लगा लीजिएगा, पाँच मिनट तक आपको वन साइडेड पकाना है ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाए और आपको खाने में भी काफ़ी स्वादिष्ट लगे। पाँच मिनट हो गए हैं और हम इसको पलट लेंगे। दूसरी साइड से भी हमको इसको पाँच मिनट तक अच्छे से पकाना है और फ्लेम आपकी जो है वो मीडियम फ्लेम पे रहेगी ताकि हमारा चिकन जो है वो जले नहीं और खाने में भी काफ़ी अच्छा लगे। आपको क्रंची और प्रोटीन से भरा हुआ और उसमें गुड फैट आपको बहुत अच्छे से मिल जाएगा जो आपकी हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा है। तो गाइज़, इस साइड से भी आपको पाँच मिनट तक अपने Chicken breast को पका लेना है।
सो गाइस, अब हमें पाँच मिनट हो गए हैं और हमारा चिकन दोनों साइड से काफ़ी अच्छी तरह से पक चुका है। और अब आप इसे प्लेट में सर्व कर सकते हैं और इसका लुत्फ़ उठा सकते हैं। और कितना अच्छा लगेगा, कितना स्वादिष्ट लग रहा है देखने में, बहुत ही स्वादिष्ट है ये चिकन। खाने में आपको एकदम मज़ा आ जाएगा और आपको प्रोटीन से भरा हुआ चिकन भी मिल जाएगा। इसमें गुड फैट है, इसमें प्रोटीन है, इसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में प्रोटीन भी मिल जाएगा। और देखिए कितना स्वादिष्ट लग रहा है देखने में, बहुत ही टेस्टी चिकन आपको सिर्फ 10 मिनट में बन जाएगा आपका ये चिकन। ज़्यादा ना मेहनत है और ना ही कुछ है, बस आपको बोथ साइड से थोड़ा मसाला लगा के इसको बोथ साइड से पाँच से दस मिनट तक पका लेना है। सो गाइज़, आपके लिए हम इस चैनल पे ऐसी वीडियो लाते रहेंगे। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अच्छे chicken breast का लुत्फ़ उठाइए। Thank you very much. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में।